सोचने से कहाँ मिलते हैं तमन्नाओं के शहर, सोचने से कहाँ मिलते हैं तमन्नाओं के शहर, चलना भी जरूरी है मंजिल को पाने के लिए। तो दोस्तों चलना होगा, तुझको चलना होगा, तभी मिलेगी सफलता। और स्वागत है सभी का इस प्यारी सुबह में। मैं हूं डॉक्टर ललित, आप सभी का स्वागत करता हूं। सभी को नमस्कार है और सभी मेरा नमस्कार स्वीकार कर रहे हैं। और जैसा आपको पता है, हम बात करते हैं आपके सामने, हम बात करते हैं आपके सामने इस बात की, हम बात करते हैं आपके सामने ईवीएस के हर बार हर पेपर को सॉल्व कर रहे हैं। और आज नंबर है सीटेट 23 दिसंबर 2021 का पेपर जो ईवीएस का ऑनलाइन आया था। और देखेंगे इस पेपर में क्या जवाब आप देंगे और कितने बढ़िया तरीके से सवालों को हल करेंगे। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सभी को है नमस्कार, गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। तो चलिए बिना किसी देरी दारी के पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर रखता हूं, जिससे कि समय ना लगे। निम्न में से कौन सा ईवीएस के पाठ्यचर्या का उप थीम है? Which of the following is the sub theme of the course discussion of EVS. और आप जानते हैं कि सवाल बहुत सिंपल है और ये सवाल हर किसी पेपर में पूछा जा रहा है। जैसा आपको पता है ना, हर किसी एग्जामिनेशन में ये सवाल पूछा जा रहा है कि थीम और उप थीम, तो ये आपको पता होना चाहिए थीम और उप थीम। Thank you Sangeeta ji, शुक्रिया। एक बार थ्रो सुना दीजिए, थॉट सुना दीजिए। सुना, अब मैं बाद में सुनाऊंगा रिशु, क्योंकि सलाह क्लास शुरू हो गई है। तो राइट ऑप्शन सब समझने की कोशिश करेंगे और आपका जवाब मुझे मिलने भी लगा है। काफी अच्छी तरीके से जब आप जवाब देते हैं तो जवाब में खुशी झूम उठती है। और आप सभी जानते हैं कि भाई रोटी कपड़ा और मकान दीजिएगा साहब, बन जाएगा काम, ऐसी कहानी ईवीएस कहता है और बनाता है हमको इंसान और कराता है हमें अपने आसपास की वस्तुओं की पहचान। यही है सारी थीम मैंने गिन दी है। तो संबंध जो है वो सही जवाब है, क्योंकि छह थीम बताई गई हैं ईवीएस के अंदर। पहले मेरे दोस्त और मित्र मुझे मिलते हैं, मैं खाना खाता हूं, खाना खाने के बाद पानी पीता हूं, पानी पीने के बाद मैं सोने जाता हूं, तो मुझे घर चाहिए, और उसके बाद मैं घूमना चाहता हूं तो यात्रा के लिए, और फिर आसपास की चीजें बनती कैसे हैं। तो यानी कुल मिलाकर ये छह थीम हैं: परिवार, मित्र, भोजन, पानी, आवास, यात्रा और how things are constructed. Is that clear? तो राइट ऑप्शन था option number four D is the right answer. बहुत बढ़िया। एक और सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Consider the following statement about bees. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये वाला, इसको मैं पढ़ाऊंगा अभी, क्योंकि मधुमक्खी के बारे में सवाल आपसे पूछा जा सकता है। तो मधु तभी सवाल बनेगा। तो मधुमक्खी के बारे में जो जानकारी यहाँ पर दी गई है उसमें से आपको बताना है कौन सी जानकारी मधुमक्खी के बारे में एकदम सही है या सटीक है। तो मधुमक्खी के बारे में, प्रत्येक छत्ते में एक रानी मक्खी होती है जो अंडे देती है। एक छत्ते में केवल कुछ नर मक्खियां होती हैं। नर मक्खियां छत्तों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होती हैं। छत्तों में अधिकांश मक्खियां काम करने वाली मधुमक्खियां होती हैं और नर मधुमक्खियां शहद के लिए फूलों का रस एकत्रित करती हैं। और इनमें से आपको बताना है सही स्टेटमेंट कौन सा है। और मुझे उम्मीद है कि आपका जवाब सही होगा और जवाब गलत नहीं होगा। जी, तो let's see what will be the right answer. और मुझे मिल रहा है आपके आंसर, यानी आप सबको पता है कि इसका मीनिंग क्या होना चाहिए। और डी ऑप्शन सबसे ज्यादा आप झूम झूम कर दे रहे हैं। तो भाई एक बार सभी लोग सेशन को शेयर कर दो और एक ईवीएस बाय ललित सर लिख दो, उसकी भूख उठ जाती है सुबह सुबह। तो जल्दी से मैं एक चाय का सिप लेता हूं, तब तक आप सभी लोग एक बार कमेंट सेक्शन में ईवीएस बाय ललित सर जरूर लिख दें, जिससे कि मैं पूरा आपको स्टेटमेंट पढ़ा पाऊं। एक जान मोटिवेशन आ जाता है इस बात से। Thank you Manohar ji, Manohar is the first and last जो रखते हैं सबसे ज्यादा, बहुत थैंक यू मनोहर। तो सभी लोग एक बार प्यार से लिख दें नमस्कार की जगह, थैंक यू वेरी मच। अब समझो, देखिए अगर मैं मधुमक्खियों के बारे में बात करता हूं तो राइट ऑप्शन मुझे मिला है यहां पर ऑप्शन नंबर डी, और जो एकदम सही है। क्यों सही है बता देते हैं। ये सही बात है कि हर एक छत्ते में महिला सशक्तिकरण होता है, समझ रहे हो ना। महिला सशक्तिकरण का मतलब क्या है कि हर छत्ते में एक रानी मक्खी होती है जिसके आदेश पर सारी मक्खियां काम करती हैं। ये स्टेटमेंट सही है और वो अंडा देती है। एक छत्ते में केवल कुछ नर मक्खियां होती हैं, बिल्कुल सही बात है। छत्ते में कुछ ही नर मक्खियां होती हैं, बाकी मक्खियां मादा होती हैं। नर मक्खियां छत्ते के लिए बहुत महत्वपूर्ण बिल्कुल नहीं है। क्यों महत्वपूर्ण नहीं बताता हूं, उसका भी रीजन क्या है अभी बताता हूं आपको। क्योंकि नर मधुमक्खियां किस लिए इंपॉर्टेंट है, वो उन जनसंख्याओं को आगे बढ़ाने के लिए। अभी इसमें बड़ा, बहुत ही लाजवाब फैक्ट बताता हूं मैं आपको। और छत्ते में अधिकांश मक्खियां काम करने वाली, बिल्कुल सही बात है, इनको वर्कर कहा जाता है। छत्ते में जो मक्खियां उनको वर्कर कहा जाता है। और नर मधुमक्खियां शहद का फूल, नर मधुमक्खियां कहीं नहीं जाती हैं, शहद ढूंढने के लिए मादा मक्खी जाती हैं, है ना, ये आप सब जानते हैं, ठीक है ना। तो भाई यहां पर फिर सवाल का स्टेटमेंट हुआ डी। तो कुछ और तथ्य जान लेते हैं, पेपर में कुछ और भी पूछ सकता है। तो ये होती है मधुमक्खी, बहुत ही प्यारी चीज है। धरती पर मधुमक्खी करोड़ों साल से रह रही है और शहद बना रही है। धरतियों पर मधुमक्खियों की बीस हजार से भी ज्यादा प्रजातियां हैं, देख लो ट्वेंटी थाउजेंड से ज्यादा स्पीशीज यहां पर रहती हैं, और जिनमें सिर्फ पांच प्रजाति ऐसी जो शहद बनाती हैं, इसलिए मधुमक्खी पालन भी होता है। एक छत्ते में पचास हजार तक की संख्या में मधुमक्खियां हो सकती हैं। इनका छत्ता मोम से बना होता है जो उनके पेट की ग्रंथियों से ही निकलता है। एक छत्ते में सिर्फ तीन प्रकार की मधुमक्खियां होती हैं, नर मादा और कौन सी? रानी मक्खी। छत्तों में हजारों की संख्या में मादा मधुमक्खियां होती हैं। इसके अलावा नरों में सैकड़ों नर मधुमक्खियां ड्रोन्स, जो सिर्फ रानी मधुमक्खी होती हैं, ठीक है ना। एक मधुमक्खी, कुछ ड्रोन्स जिनको क्या कहते हैं नर मधुमक्खी, और कुछ होती हैं मादा मधुमक्खी। इसके बाद छत्ते में रहने वाली मधुमक्खियों को वर्कर कहा जाता है। जो छत्ते में रहती है मादा मक्खियां उनको वर्कर कहा जाता है, क्योंकि ये मधुमक्खियां ही शहद बनाने का काम करती हैं। नर मधुमक्खी रानी मधुमक्खी के साथ केवल संबंध स्थापित करने के लिए होते हैं। याद रखिएगा, ये बहुत अटपटी बात है कि नर मधुमक्खी कुछ नहीं करते हैं, जो ड्रोन्स होते हैं वो सिर्फ रानी मक्खी से संबंध बनाने के लिए छत्ते में होते हैं। और आपको एक फैक्ट बता दूं, जब इनका भी फाइट होता है, जैसे हमने फिल्म देखी होगी ना कि फिल्मों में होता है ना कि भाई चार स्वयंवर हो रहा, वहां पर भी मधुमक्खियों में स्वयंवर होता है। यानी यहां पर नर मधुमक्खियां आपस में फाइट करती हैं, जो ड्रोन्स होते हैं वो आपस में फाइट करते लड़ते हैं, और जो जीतता है वही रानी मक्खी का साथ संबंध बनाता है, वही नारी जो रानी मक्खी है उसका पति बनता है, और उसको संबंध बनाने के बाद मार भी दिया जाता है, मार डालो, ठीक है ना। तो इसका बात समझिए, इतना इंपॉर्टेंट है, ये इतनी अच्छी तरीके से अपने आप को चीजों करती हैं। यहां पर पूरा महिला सशक्तिकरण देखने को मिलेगा आपको। देखो, आपको जानकर हैरानी होगी कि छत्ते में रहने वाली सैकड़ों नर मधुमक्खियां रानी को गर्भवती करने का प्रयास करते हैं, लेकिन इनमें से केवल एक ही नर इस काम में सफल हो पाता है। और छत्ते में रहने वाली रानी मधुमक्खी ही अंडे देती है, और यह एक दिन में 2000 से भी ज्यादा अंडे देती है। गर्मियों के समय प्रजनन के समय यह संख्या 2500 तक भी पहुंच सकती है। तो कितने इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। अब ये मधुमक्खी है, मधुमक्खी का जीवन यूं तो अधिकतम एक महीने का होता है, लेकिन मधुमक्खी की रानी कई साल तक जीवित रह सकती है। इसका वजन और आकार बाकी मधुमक्खियों से बड़ा होता है। अगर आप रानी मधुमक्खी को कंट्रोल कर लोगे तो बाद बाकी मक्खियां कुछ नहीं करेंगी। और एक मधुमक्खी अधिकतम 25 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकती है। एक सेकंड में बीस दो सौ बार वो अपने पंख फड़फड़ाती है। जो पंख फड़फड़ा रही है एक सेकंड में 200 बार। अब लगा लो एक सेकंड में 200 बार पंख, कितनी स्पीड है उसके पंखों को फड़फड़ाने की। और मधुमक्खियों की सूंघने की क्षमता इंसान से भी ज्यादा होती है। एक मधुमक्खी अपने पूरे जीवन काल में एक चम्मच का बारहवां हिस्सा ही शहद बना पाती है। लगा लो इतना शहद बनाती है जिसको आदमी थोड़ी देर में चट कर देता है, ठीक है ना। तो ये बात समझ में आई। मधुमक्खियों के बारे में आपको फैक्ट कैसे लगे मुझे जरूर बताएं, अच्छे फैक्ट हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ ये सच है रिशु, इट्स ट्रू। ये बहुत अजीब और गरीब जीवन है इनका। The main crop of Jharkhand is what? Jharkhand की मुख्य फसल क्या है? गेहूं, मक्का, मूंगफली या चावल। और झारखंड में इनमें से कौन सी फसल उगाई जाती है ये शायद आपको पता होगा, क्योंकि झारखंड में कौन सी खेती की जाती है ये भी आपको पता है ना। तो झारखंड में कौन सी खेती की जाती है? जी बहुत बढ़िया, डी। सबसे ज्यादा चावल झारखंड में उगाया जाता है, ये आप सब जानते हैं। बहुत बढ़िया, तो यहां पर जवाब देने की कोशिश पूरी है और बहुत अच्छे से जवाब दिया झारखंड, बिल्कुल।
आ, बी सीटेट में मैंने है वैसे सवाल बी, तो राइट ऑप्शन क्या, झारखंड में सबसे ज्यादा उगाया जाता है मेज, मक्का है, नहीं, गलत जवाब है जिन्होंने दिया। चावल झारखंड में, देखो जहां जो चीज ज्यादा खाई जाती है वहां वही उगाई जाती है, तो राइट ऑप्शन है राइस, चावल यहां पर सबसे ज्यादा मुख्य फसल के रूप में माना जाता है। तो झारखंड में मुख्य रूप से तीन प्रकार की फसलें पैदा होती हैं। चावल झारखंड की प्रमुख फसल है। तीन तरह की फसल कौन सी है? प्रमुख फसल, अन्य प्रमुख फसल और लघु फसलें। अन्य प्रमुख फसल में गेहूं और मक्का है, और लघु फसलों में अरहर की दाल, उड़द की दाल, मूंग की दाल, चना, ग्रामीण चना, सरसों आदि उगाए जाते हैं। तो ये टोटल मैंने झारखंड के बारे में आपको बता दिया है, ठीक है ना। वेरी गुड भाई, लाइक करते रहो। और ईवीएस बाय बहुत बढ़िया मनोहर भाई, मनोहर से कुछ प्रेरणा ले लो, बाकी सब लोग भी एक बार ईवीएस बाय ललित सर लिख दो तो मुझे बड़ा अच्छा सा फील आ जाता है। चलो एक और सवाल आपके स्क्रीन पर है। For authentic and meaningful learning of EVS through field visit, the teacher can make use of the following. यानी ईवीएस को प्रमाणिक और अर्थपूर्ण सीखने के लिए क्षेत्र भ्रमण के माध्यम से शिक्षक किसका उपयोग कर सकता है? संरचनात्मक कार्यपत्रक, असंरचनात्मक कार्यपत्रक यानी स्ट्रक्चरल वर्कशीट, अनस्ट्रक्चर्ड वर्कशीट, भ्रमण के लिए औपचारिक निर्देश यानी फॉर्मल इंस्ट्रक्शन फॉर टूर, और छात्रों के समूह एवं उनके नेता का गठन करना। तो इनमें से क्या हमारे जो शिक्षक हैं वो कर सकते हैं इस क्षेत्र में, और आपका जवाब मुझे क्या मिलेगा बिना देरी के, और हमें उम्मीद है आपका जवाब सही होगा जी। तो यहां पर क्या मिलेगा जवाब? ऑप्शन आपके सामने है, केवल बी ओ डी, केवल ए ओ डी, केवल ए सी और डी, बी सी और डी। तो लेट्स सी, देखेंगे जवाब क्या मिलेगा। तो आपको बता दें भाई, सिंपल सी बात है, जब भी कोई प्लान करोगे आप, मोटी सी बात समझो, अगर स्कूल वाले आपको प्लान पर लेके जाते हैं, स्कूल वाले आपको टूर पर लेके जाते हैं, तो उनके साथ पूरा स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट होता है। आप ऐसे रचनात्मक तो यूज नहीं कर सकते ना भाई, मोटी सी बात है। आप जब भी कोई चीज बच्चों को देंगे वो स्ट्रक्चर्ड रूप में देंगे, अनस्ट्रक्चर्ड रूप में तो नहीं दे सकते ना। तो ये अनस्ट्रक्चर्ड जो है वो तो गलत हो जाएगा ना, अनस्ट्रक्चर्ड तो गलत हो जाएगा ना। तो राइट ऑप्शन क्या कर दे, अनस्ट्रक्चर्ड को काट दे इसमें से, और बस बाकी देखो हम संरचनात्मक स्ट्रक्चर्ड वर्कशीट देंगे, सही बात है। हम औपचारिक निर्देश देंगे, बिल्कुल सही बात है, फॉर्मल इंस्ट्रक्शन देंगे, और साथ में छात्रों के समूह बनाएंगे, उनके नेताओं को बनाएंगे, भाई ये जो ग्रुप है इसके लीडर आप हैं, आप इसके टेक केयर करेंगे। तो यही तीनों चीज होंगी। ऐसा रचनात्मक ढांचा तैयार नहीं हो सकता, इसलिए ऑप्शन नंबर बी गलत है, ए सी और डी एकदम सही जवाब है, तो ऑप्शन नंबर डी। तो भाई लाइक करने में कंजूसी क्यों हो रही है? नहीं आपने किया श्री राम, अरे श्री राम आप ऐसी बात करते हो।
लिखते हैं सब, मुझे पता है, मेरा काम है बार बार कहना, मुझे तो कहना पड़ेगा ना, भूख बढ़ जाती है मेरी। एक और सवाल आपके समक्ष, in which one state and union territory of country the forest land for cultivation is common to all the villagers, not for different families. यानी इसमें क्या कहा गया है, ऐसा कौन सा हमारा देश का एक राज्य है जो केंद्र प्रशासित है, उसमें खेती के लिए जंगल की सारी भूमि जो है ना वो किसी अपनी नहीं होती कि ये मेरी जमीन ये तेरी जमीन, वहाँ सबकी होती है और सभी लोग मिलकर उसमें खेती करते हैं। एक साझी ग्रामवासियों के पूरे गांव की जमीन ये है, इस पर कर लो, वो कहाँ होती है? लद्दाख, छत्तीसगढ़, पांडुचेरी यानी पुडुचेरी हो दिया है वो उसको, और मिजोरम। तो देखेंगे आपका जवाब इसमें क्या मिलता है, और हमें उम्मीद है कि आपका जवाब मुझे आसानी से मिलेगा। और राइट ऑप्शन यहां पर मिल रहा है डी। क्या बात है, देखो बहुत सिंपल सी बात है, क्यों बात की नहीं विनय, ऐसी बात नहीं, आपका भी देखा मैंने। अब विनय डोंट वरी, परेशान ना हो विनय, हम एस्पिरेंट्स हमने आपका भी देखा। ओके, तो राइट ऑप्शन क्या है? बहुत बढ़िया, मिजोरम में टिन की खेती, बहुत बढ़िया। तो मिजोरम में जो है जो खेती होती है उसी के अकॉर्डिंग मिजोरम में इन सब लोगों की जमीन एक होती है, क्योंकि आपने देखो कि मिजोरम में मुख्य खेती क्या है, झूम खेती भी होती है। Thank you Rajiv, is it clear? तो यानी यहां पर क्या होता है कि भाई मिजोरम में सभी लोग जो फैमिली हैं वो इकट्ठा हो जाते हैं और पूरी जमीन को हायर करके उसी पर जमीन पर वो खेती करने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। तो झूम खेती होती है ना, क्योंकि झूम खेती में कोई अपना तो होता नहीं, तो पूरा पूरा गांव जंगल का जंगल जला लेता है और पूरा गांव उसमें मिलकर खेती कर लेता है, एक पूरा कम्युनिटी। तो इसलिए Mizoram is the right answer. बहुत बढ़िया, ओके एक और लें। ओ बहुत बढ़िया, किसान का मित्र। Earthworm are considered the friend of farmers. Choose the right reason for this form is form of the following. केंचुओं को किसानों का मित्र माना जाता है, इसके लिए उनसे उचित कारण चुनिए। क्यों माना जाता है? केंचुए जिस खेत में रहते हैं वहीं की मृदा में छेद बनाकर उसे पोली यानी नरम बनाते हैं। केंचुए द्वारा बनाए गए छेदों से मृदा को हवा और पानी आसानी से प्राप्त हो जाते हैं। केंचुए खरपतवार को खाते हैं जिससे मुख्य फसल की सुरक्षा मिलती है, और केंचुए मृत पत्तियों और पौधों को खाते हैं। केंचुओं के मल मृदा को अधिक उपजाऊ बनाते हैं। मल जानते हो ना, पॉटी जी। तो राइट ऑप्शन इनमें से अब क्या बनाएंगे, तो राइट ऑप्शन देखेंगे और जवाब भाई हंड्रेड होना चाहिए। अब तो बच्चों को ज्यादा आना चाहिए, अब इस समय बच्चों की संख्या मुझे कम लगती है, मैं समझ नहीं पाता हूं ऐसा क्यों जी।
राइट ऑप्शन क्या है? और आपका जवाब मिल रहा है मुझे ए। सबने ए आंसर देने का प्रयास किया क्योंकि आप बहुत अच्छे से पढ़े हैं कि इसका मीनिंग क्या है। चलो समझ लेते हैं भाई इसका मीनिंग क्या है और सवालों को जानने की कोशिश करते हैं। गुड मॉर्निंग अभिषेक जी। तो देखो, अगर मैं आपसे बात करूं केंचुओं के बारे में, तो यहां पर जो केंचुए हैं ना, वो सिर्फ खरपतवार को खाते हैं, उनकी ऐसा नहीं है। केंचुए हमेशा हरी पत्ती जो उन्हें मिलता है उसी को खाते हैं, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर सी गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए, बी और डी एकदम सही है, क्योंकि केंचुए जिस खेत में रहते हैं उसी की मृदा को में छेद यानी उसको पोली बनाते हैं, नरम बनाते हैं। इसके साथ साथ केंचुओं को जो छेद जिसे वो करते हैं जमीन में, उनसे क्या मिलता है, उनको आसानी से हवा पानी पहुंच जाता है। और केंचुए मृत पत्तियों और पौधों खाते हैं, खरपतवार को नहीं, मृत पत्तियों को खाते हैं। ये बिल्कुल सही जवाब था, बहुत बढ़िया। लेकिन अब इसके आगे थोड़ी सी और कहानी, क्योंकि सवाल तो और भी बन सकता है ना केंचुओं पर, तो समझ लेते हैं। ये है अर्थवर्म केंचुए, जैसे आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा होगा। केंचुए की लगभग सात हजार से भी अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनमें दो सौ प्रजाति केवल अमेरिका में मिलती हैं। केंचुए अपनी त्वचा से सांस लेते हैं, ये सवाल बन सकते हैं। केंचुआ कहां से सांस लेता है? उसके श्वसन तंत्र नहीं होता है, वो अपनी त्वचा से ही सांस लेता है, उसके पास फेफड़ा नहीं होता है। अगर देखा जाए तो उसके लिए फायदेमंद है, क्योंकि वो हमेशा मिट्टी में रहता है, तो त्वचा के कारण वो आसानी से सांस लेने में उसको फील, फीलिंग गुड, अच्छा फील होता है। केंचुए अंधेरे में रहना पसंद करते हैं, इसलिए अधिकतर रात को ही बाहर निकलते हैं। और आप क्या होते हैं, जमीन के लगभग डेढ़ फीट नीचे ही तक ही रहते हैं, इसके नीचे नहीं जाते। केंचुए का मुंह का पता लगाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो दोनों तरफ से एक जैसा होता है, उसका मुंह और उसका पूंछ, वो दोनों तरफ से एक होता है, दोनों तरफ से चल भी सकता है, इसलिए हमें पता लगाना बड़ा मुश्किल होता है कि ये किधर से है। और दुनिया का सबसे बड़ा केंचुआ ऑस्ट्रेलिया के गिप्सलैंड में पाया जाता है, इसके लिए इस केंचुए का, किसे केंचुए का घर भी कहा जाता है। और यहां पर जो केंचुआ है ना, वो तीन फीट लंबा हो जाता है। अब देखो तीन फीट लंबा, समझ रहे हो, तीन फुट लंबा केंचुआ कितना होता है? तीन फुट लंबा केंचुआ हो जाता है, सबसे दुनिया का सबसे बड़ा केंचुआ यहीं पाया जाता है ऑस्ट्रेलिया में। और एक बात और, अगर मैं केंचुए को बीच से तोड़ दूं ना, तो वो मरता नहीं है, वो दो केंचुओं में बदल जाता है। तो अगर केंचुओं को आधा भाग काट दिया जाए तो ये मृत मरते नहीं, बल्कि कटा हिस्सा एक नया केंचुआ बन जाता है। लेकिन ये याद रखना कि कितना हिस्सा तोड़ा है आपने। अब केंचुए की इतनी सी पूंछ तोड़ दोगे यहां से तो वो थोड़ी बनेगा, बीच से तोड़ दोगे तो दो केंचुए बन जाएंगे, मरता नहीं है वो। ये बहुत, हाँ, वर्मी कंपोस्ट में से काम आता है। केंचुए सिर्फ गले सड़े फल और सूखे पत्ते खाते हैं, वो कभी भी फसल को नुकसान नहीं पहुंचाते, नहीं वो चढ़कर पत्ते खाते हैं कि एक केंचुआ बोला आज मेरा मूड सही नहीं है, आज मैं चढ़ के खाना खाऊंगा, ऐसा नहीं है। और मिट्टी को नरम बनाने के लिए पोषक तत्वों को स्थानांतरित करने में बहुत मदद करता है। इसके अलावा ये पक्षियों का भोजन का स्रोत है, क्योंकि आपने देखा कि बहुत लोग मछली पकड़ने के लिए या जो कीड़े मकोड़े जो पक्षी खाते हैं उनको ये सबसे स्वादिष्ट भोजन लगता है, इसको खा लेते हैं वो।
और भारत में कुछ जगह केंचुओं से मछली को भी मारा जाता है। और केंचुआ हमारे लिए बहुत जरूरी है क्योंकि ये मिट्टी से जहरीले पदार्थों को बाहर निकालते हैं और जमीन को बेहतर बनाते हैं। और केंचुए से जुड़ी ये जानकारी कैसी है मुझे बता दीजिएगा आपको। धन्यवाद। अच्छा लगा हो तो आगे बढ़े। चलिए लाइक करते रहो भाई, देखो लाइक की बड़ी भूख है, मुझे लाइक नहीं मिलते हैं तो बड़ा थोड़ा फील होता है bad. Which of the following is easier for a teacher in environment studies class? इनमें से क्या पर्यावरण अध्ययन के शिक्षा को कक्षा में शिक्षक के लिए सबसे आसान है? विद्यार्थियों को सीखने के अवसर प्रदान करना, विद्यार्थियों को व्यस्त रखना, विद्यार्थियों को सूचना देना, विद्यार्थियों के विचारों को महत्व देना। इनमें से सबसे ज्यादा जरूरी आपको क्या लगता है? और आप जानते हैं कि सबसे ईवीएस की बात मैं कर रहा हूं और आपने कहा होगा मुझे बिल्कुल पूरा विश्वास है आपसे, ललन टॉप जानकारी है गुरुजी, झकास, thank you, शुक्रिया। सांप खा जाते हैं सर, ये सांप का जहर भी कम करते हैं। सांप का जहर कैसे कम करेंगे? तो निम्नलिखित में से क्या प्रमाण अध्ययन शिक्षा के लिए, देखो कक्षा में शिक्षक के लिए आसान है। Which of the following is easier for a teacher in an environment study class? विद्यार्थियों को सीखने के अवसर प्रदान करना, विद्यार्थियों को व्यस्त रखना, विद्यार्थियों को सूचना देना और विद्यार्थियों को विचारों का महत्व देना। सबसे आसान क्या है? और आपका जब मिल रहा है, अरे भाई आसान की बात कर रहा है, इनमें सबसे टीचर के लिए सबसे आसान क्या है? अगर वो सीखने के अवसर देगा तो उसको समय लगेगा, सिखाना पड़ेगा, विद्यार्थियों को व्यस्त रखने के लिए उसे कुछ कार्य करना पड़ेगा। सिर्फ इंफॉर्मेशन देना, विद्यार्थियों को सूचना देना, कल तुम्हारा टेस्ट है, that's it. तो सबसे आसान क्या हुआ? सवाल को समझो, सवाल की भावनाओं को समझो, सवाल को तड़पाओ नहीं, सवाल का उत्पीड़न ना करें। सवाल का जवाब क्या होना चाहिए? विद्यार्थियों को सूचना देना। भाई सबसे आसान काम क्या है टीचर के लिए? सवाल को देखो क्या है, आप बस पढ़ नहीं रहे हैं सवाल को, इसका मतलब राइट ऑप्शन है विद्यार्थियों को सूचना देना। बस आपको इंफॉर्मेशन पास करनी, कल पेपर है, that's it. अपना आप करेगा बच्चे जैसे करेगा। तो सबसे आसान जो है वो क्या है? उनको सूचना देना। बस सिंपल, सबसे आसान काम यही तो है। हाँ, टीचर के लिए पूछा है ना, तो कितना आसान था। हाँ, आप पढ़ो सवाल को, सवाल नहीं पढ़ा आपने, सीसीएस का मतलब ये था, तो गड़बड़ हो गई है, सीटी बज गई है। सही से पढ़ते रहो सवालों को। और एक और सवाल, which one of the following is different from the four modes of transport? Train, bus, ship, tonga, cycle और रिक्शा। यानी इनमें से क्या अलग है? ट्रेन, बस, जहाज, तांगा, साइकिल, रिक्शा। और मुझे उम्मीद है इसको तो आप जानते होंगे इनमें से क्या अलग है। बहुत अच्छी सी Reasoning मिल जाती है आपको करने के लिए, और मुझे जवाब मिलेगा।
आ, जी के मैं ऑफलाइन कोचिंग आप आ नहीं पाएंगे, मैं बेंगलोर में हूँ, ठीक है ना। हम ऑनलाइन पढ़ेंगे, कोई बात नहीं, हम एक ही चीज पढ़ाएंगे आपको, एक एक चीज पढ़ाएंगे, don't worry. तो राइट ऑप्शन मिल रहा है मुझे बी, जहाज। क्यों भाई? जहाज, साइकिल रिक्शा धरती पे चलता है, बस भी धरती पे चलती है, तांगा भी धरती पे चलता है, लेकिन जहाज जो है या तो पानी में चलेगा या आसमान में उड़ेगा, है ना। तो ये इसके पांव जमी पर नहीं रहते हैं, बस आजकल पांव जमी पर नहीं पड़ते मेरे, जहाज ऐसा कहता है, इसलिए इसको अलग माना गया है। एक और सवाल है, Which of the following indicators can be used to assess how students are learning in EVS? Is remembering, make clear, withdrawal and discussion. यानी किस प्रकार ईवीएस में सीख सकता है विद्यार्थी, इसका आकलन करने के लिए इनमें से कौन सा सूचक उपयोग किया जा सकता है, इनमें से कौन सा एसेस आप यूज कर सकते हैं। याद करना, बता देना, स्पष्ट कर देना, प्रत्यावाहन यानी विड्रॉ कर लेना, या फिर विचार विमर्श। इनमें से एसेस करने के लिए आप कौन सी को सबसे ज्यादा खूबसूरत मानते हैं? और ये आप मुझे पता है, आप सब लोग जानते हैं, मानते हैं कि इसका जवाब क्या होना चाहिए और पहचानते हैं बिल्कुल, क्योंकि बच्चों को एसेस करने का याद करना तो एनसीएफ मना है, और आपने बता दिया, एक्सप्लेन कर दिया, आपने एक्सप्लेन कर दिया, टीचर ने बता दिया भाई, तो इससे असेसमेंट कहाँ हुआ? आपने तो बता दिया। विड्रॉ बच्चों को तोड़ दी, खत्म कर दो, खत्म, मैं नहीं पढ़ा रहा, चल जा घर जा, it's not possible. लेकिन विचार विमर्श, डिस्कशन मेथड में क्या होता है कि आप बच्चों से जब डिस्कशन करते हैं तो आपको पता लगता है कि बच्चे के अंदर क्या क्वालिटी है, बच्चा कितनी नॉलेज रखता है, असेसमेंट कर सकते हैं। राइट ऑप्शन फोर है, एकदम सही जवाब है। हम तेजी से भी पढ़ रहे हैं जिससे कि कोई गलती ना हो आपसे और समय की बचत होकर जल्दी से सवाल पूरा कर लें। Which of the following activities suggested by the theme who produces our food? हमारा खाना, हमारा भोजन का उत्पादन कौन करता है, कौन उत्पन्न करता है? Is appreciate to address the question of food. हमारे भोजन का उत्पादन कौन करता है, थीम खाद्य के प्रश्न को संबोधित करने के लिए कौन सा उपयुक्त है? किसानों के वृत्तांतों को साझा करना, किसी खेत में जाना और अवलोकन करना, अंकुरण के लिए अनुकूल परिस्थितियों का प्रयोग करना, और कुछ डबल रोटी और अन्य खाद्य पदार्थों के लिए कुछ दिनों के लिए रख देना। इनमें से कौन सा क्रियाकलाप है जो ये सुझाव देगा कि हमारे भोजन का उत्पादन कौन करता है, इससे संबंधित चीजें कौन-कौन सी हो सकती हैं? तो सवाल पेपर ही अच्छा था काफी, और जवाब मुझे मिलेगा, आपका आंसर क्या मिलेगा, और हमें उम्मीद है कि आपका जवाब अच्छा ही मिलेगा। और thank you अभिषेक, शुक्रिया। और जवाब क्या मिलेगा भाई, अपने साथियों को शेयर कर दिया करो और उनको बताया करो क्लास चल चुका है। जैसे मैं आपको बार-बार बोलता हूं, क्योंकि अगर आप जानेंगे तो ही तो मानेंगे और तभी आपको चीजें समझ में आएंगी। तो सभी लोग अपने साथियों को शेयर करके जरूर आया करें अपने ग्रुप में, जिससे कि किसी को प्रॉब्लम ना हो और सभी लोग इनको समझ जाएं आसानी से। तो सवाल क्या है, ए बी सी डी के रूप में आपका जवाब मिला है और मुझे उम्मीद है जवाब अच्छा होगा। तो समझ लेते हैं।
अब जब बच्चा हमारा भोजन कौन उत्पादन करता है, तो डबल रोटी तो ऑलरेडी उत्पादित भोजन है, डबल रोटी तो खुद उत्पादित भोजन है। अगर उसको कुछ दिन के लिए रख दोगे तो वो उत्पादन में नहीं आएगा। उत्पादन में क्या आता है कि किसान कैसे उगाते हैं, इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। खेतों में ले जाकर बच्चों को अवलोकन कर सकते हैं, गेहूं मक्का है ये। और अंकुरण के लिए अनुकूल परिस्थितियां कौन सी होंगी, आप उस समय भ्रमण कर सकते हो, बता सकते हैं कि मिट्टी भुरभुरी होनी चाहिए, इतना पानी होना चाहिए। तो ये सब चीजें क्या हैं, इन सब चीजों के आधार पर आप चीजों को एक्सप्लेन कर सकते हैं। लेकिन डबल रोटी ऑलरेडी उत्पादित है, ऑलरेडी प्रोड्यूस प्रोडक्ट है, इसको नहीं यूज कर सकते, ठीक है ना। हाँ सही बात है, उनको हाँ डिस्टर्ब नहीं करना है। चलो, Which one of the following objective of teaching EVS shows its importance in the sustainable development of education? EVS पढ़ाने के लिए इनमें से कौन सा उद्देश्य शिक्षा के सतत विकास को महत्व देता है, कॉन्टिन्यूअस डेवलपमेंट को बात करता है? तकनीकी और तकनीक और गुणात्मक कौशल का विकास करना, डिजाइन तथा संरचना के कौशल का बल देना, समानता, न्याय, शांति तथा मानव के अधिकारों एवं मर्यादाओं के सम्मान के विषय में समालोचना करना और बच्चों को अन्वेषण के क्रियाकलापों में लगाना। अब इनमें से सबसे जो सतत महत्व है, यानी कॉन्टिन्यूअस जो इंपैक्ट है वो किसका है, और हम देखेंगे ईवीएस की बात करें, ईवीएस में आपको पता है, थैंक यू आकांक्षा जी, शुक्रिया। और आप जानते हैं अन्वेषण यानी बच्चों को अन्वेषण कराना, engaging the child in activity of exploration, ऐसा मुझे जवाब मिल रहा है आपकी तरफ से। लेकिन मैं आपको बता दूं, थोड़ा सा कुछ गड़बड़ नहीं लग रहा है आपको? बिल्कुल लग रहा है, क्योंकि ईवीएस के बारे में समझो, कौन सा उद्देश्य शिक्षा के सतत विकास को, यानी शिक्षा। अब आप जानते हैं ईवीएस सिर्फ एक विषय नहीं है, EVS is the combination of SST, science और केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इन सब का एक समूह है, यही तो ईवीएस होता है। तो ईवीएस को जो पढ़ाया जाता है तो उसका उद्देश्य वो क्या है, इक्विलिब्रियम, सब में बराबर समानता हो, सब में न्याय, शांति, मानव के अधिकार, क्योंकि ये मानव के अधिकार तो हैं जो हम इसमें पढ़ाते हैं ईवीएस में कि भाई पेड़ों की रक्षा करो, पेड़ों को पानी दो, जल बचाओ, और उसकी मर्यादा नहीं, उसको कैसे संभाल के रखे, उनका सम्मान कैसे करे, इन विषयों पर आप क्या करें, इन विषयों पर क्रिटिक करें, इसी को समालोचना कहते हैं। तो right option option number C होगा, ना कि ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। C is the right option. आप समझने की कोशिश करो, तकनीकी गुण, तकनीकी तो भाषा का प्रयोग तो बहुत कम करना चाहिए बच्चों के सामने, क्योंकि तकनीकी जो भाषा है वो समझ में नहीं आती थी, उद्देश्य खराब हो जाएगा। और डिजाइन और संरचना के बारे में बात करोगे तो सिर्फ बच्चों को फिर एक्सपेरिमेंटल स्टडी कैसे कराओगे, और बच्चों को ईवीएस में अगर आप अन्वेषणात्मक खोज के लिए प्रेरित करोगे, लेकिन ये सिर्फ सतत विकास की बात हो रही है, कंटिन्यूअस डेवलपमेंट की बात हो रही है, तो आप हमेशा अन्वेषणात्मक शिक्षण नहीं करा सकते। तो सतत का मतलब क्या, ओवरऑल डेवलपमेंट, कंटिन्यूअस डेवलपमेंट जो टीचर के लिए, बच्चों के लिए जरूरी होता है। तो राइट ऑप्शन सी होगा चाहिए। आप लोगों ने बहुत गलत जवाब दिया आज, क्या बात है भाई, ऐसे कैसे करोगे।
Name of the scientist who conduct experiment with pea plant and conduct on the basis of his observation that there are some traits in plants which are found in pairs, such as tall or dwarf, yellow and green, rough and smooth, etc. मतलब क्या है, उस वैज्ञानिक का नाम बताना जिसने मटर के पौधों के साथ परीक्षण किए और अपने परीक्षणों के आधार पर यह निष्कर्ष निकाला कि पौधों में कुछ लक्षण ऐसे होते हैं जो जोड़ों में पाए जाते हैं, जैसे लंबे अथवा बौने पौधे, पीले और हरे, खुरदरे अथवा चिकने आदि। तो ये किसका स्टेटमेंट था? ये है M S Swaminathan, Gregor Mendel, Charles Darwin, George Mestral. और मुझे उम्मीद है सर, आपसे निवेदन है कि जैसे ही व्यास का प्रीवियस करवाए वैसे ही, हाँ वो मैंने करा दिया है सुनीता जी, वो ऑलरेडी मैं करा चुका हूं, उसकी Playlist का लिंक मैं शेयर कर देता हूं, मैं फिर से कराऊंगा दिसंबर में, वो मैंने सारे पढ़ा दिए हैं। आप लोगों ने अगर मैथमेटिक्स के ई प्रीवियस ईयर नहीं पढ़ा है तो मैंने सारा पढ़ा दिया है, अगर आपको वो नहीं मिला है तो मैं आपको शेयर कर देता हूं लिंक, रुकिए एक बार, ठीक है ना, don't worry, वो मैंने सारे प्रैक्टिस सेशन पूरे के पूरे करा दिए हैं। एक मिनट रुकिएगा, मैं आपको शेयर कर देता हूं डिटेल, अगर आपको नहीं मिला है तो don't worry, मैं उसका लिंक आपको शेयर कर देता हूं और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, आप आसानी से जाकर उसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। सो don't worry, और फिर से करेंगे, फिर से करा देंगे, इसमें कोई दो राय नहीं, हम आपके साथ हैं। और मैं आपको बता देता हूं एक चीज और, जिससे कि आपको आसानी हो जाए सवालों को समझने में। उसका रीजन क्या है कि अगर आप पढ़ रहे हैं हमारे साथ तो आप इन चीजों को जरूर ध्यान रखें, क्योंकि पहले मैं आपको शेयर कर देता हूं, एक मिनट रुकिएगा, जिससे कि मेरे सभी साथियों को प्रॉब्लम ना हो और वो आसानी समझ लें। ये मैंने लिंक शेयर कर दिया है, इसको पिन कर देता हूं मैं, ठीक है। ये मैं लिंक आपके सामने आ गया होगा, उसको पिन कर देता हूं। इस पर क्लिक करेंगे तो मैथ के सभी प्रीवियस ईयर के आपको मिल जाएंगे, नहीं तो फिर मैं दोबारा से करा दूंगा, ठीक है ना। तो आपका जवाब क्या होगा, और आंसर मुझे मिल रहा है आपकी तरफ से तेजी के साथ। ओके, टेलीग्राम लिंक भी दे रहा हूं अभी, टेलीग्राम लिंक ऑलरेडी पेस्टेड अभी करता हूं, ठीक है ना। तो यहां पर आप लोगों का जवाब मुझे क्या मिल रहा है, ए एम एस स्वामीनाथन, किसी को नहीं पता इसका मतलब। बी, बहुत बड़े, जिन्होंने कहा बी वो एकदम सही जवाब होगा। क्यों? क्योंकि इनका नाम ग्रेगर जैन मैन, जॉन मेंडल था, इन्हीं को अनुवांशिकता का पितामह भी कहा जाता है। और इन्होंने क्या काम किया था, इन्होंने जो है ना अपना एक्सपेरिमेंट किया था कि मटर पर, बी, इन्होंने मटर के कुछ लंबे पौधे लिए और कुछ बौने पौधे लिए। मैं इसको बता देता हूं, उन्होंने मटर के कुछ पौधों पर परीक्षण किया, इसमें कुछ टॉल यानी लंबे पौधे थे, कुछ बौने पौधे थे। इन दोनों के जब परागण हुआ, इन दोनों का मिलन हुआ तो एक नया पौधा बना जिसको ऑल टाल पौधे बने। इन दोनों, इसको बोलते हैं हाइब्रिड। और जैसे ही आप हुआ, जब फर्टिलाइजेशन हुआ, जब इस पौधे से बीज बना और उससे नए पौधे बने, तो इसमें क्या हुआ, तीन अनुपात एक के अनुपात में पौधे बने, यानी इसमें से तीन पौधे बने और एक पौधा शॉर्ट था। इसी तरह से उन्होंने नेक्स्ट जनरेशन देखी तो उन्होंने पूरा एक विवरण अपना मटर के पौधे पर दिया, जिसको कहा जाता है ग्रेग जॉन मेंडल, अनुवांशिकता के पितामह। Is that clear? बहुत बढ़िया।
एक और सवाल, बढ़िया, लाइक करते रहो, आगे बढ़ते रहो। मधुबनी चित्रकला बहुत पुरानी है। त्योहारों पर मधुबनी चित्रकला, खुशियों के अवसर पर मधुबनी घरों के आंगनों और दीवारों पर मधुबनी चित्रकला के चित्र बनाए जाते हैं। मधुबनी भारत के एक राज्य का प्रसिद्ध जिला है जिसका नाम है, कहां पर है, और ये आप जानते हैं, इसको मैंने बताया भी था। और ये मधुबनी जिला कहां पर है शायद आप सबको पता होगा। और ये गौरव ने भी एक दिन मुझे बताया था, गौरव ने मुझे बोला था कि सर ये मधुबनी तो हमारे यहाँ पर है, समझ गए ना। तो जो साथी मेरे बिहार से हैं वो जानते हैं कि भाई बिहार में मधुबनी एक जिला है, उसी में वो चित्रकारी की जाती है, इसलिए मधुबनी चित्रकला बहुत पुरानी चित्रकला है जो बिहार की देन है और बिहार से जुड़ी है। हाँ, अच्छा राजेश भाई का जिला है, क्या बात है। अच्छा आपका डिस्ट्रिक्ट है, चलिए देखो ये होती है तो, तो घुमक्कड़ जिज्ञासा, बहुत बढ़िया। एक और सवाल, Which of the following instrument is based on the technique of observation? इनमें से कौन सा उपकरण अवलोकन की तकनीक पर आधारित है? प्रदत्त कार्य, पोर्टफोलियो, कागज, पेंसिल, टेस्ट, कार्यपत्रक। यानी इनमें से कौन सा है जो instrument is based on the technique of observation? Observation technique पर कौन सा बेस्ड है ये आपको बताना है। और मुझे पता है कि अगर ऑब्जर्वेशन की आप बात करते हैं तो वो किस पर होता है? हाँ, ये डिस्ट्रिक्ट है, जिला है, बिल्कुल। तो राइट ऑप्शन क्या होगा? ओके, वेरी गुड। अच्छा आपके घर में मधुबनी है मीनाक्षी, वेरी गुड। हाँ बिल्कुल आऊंगा किसी दिन। और राइट ऑप्शन मिल रहा है मुझे ऑप्शन नंबर बी, बहुत ही खूबसूरती से जवाब मिला है ऑप्शन नंबर बी, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि पोर्टफोलियो जो फाइल है उससे आप आसानी से बच्चे के किए हुए कार्यों का ब्यौरा, उसकी फीचर्स को इकट्ठा कर लेते हैं। हालांकि ये चारों क्या है मैं आपको आगे बताऊंगा, इसका राइट ऑप्शन पोर्टफोलियो है, और ये होते क्या है मैं आके आपको बताऊंगा। अभी इसके बाद थोड़ी देर बाद एक और क्वेश्चन आएगा, उसमें मैंने इसका पूरा डिटेल डिस्क्रिप्शन दिया है। क्वेश्चन है, यह उत्तराखंड का एक स्थान है जहां यह महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल है। यह आरण्य भाग्य के संरक्षण से संबंधित है। इस जगह का पहचान करो, कौन सी है? उत्तराखंड में ये जगह है, बहुत इंपॉर्टेंट है, टूरिस्ट प्लेस है और रिजर्व है टाइगर्स के लिए। इस प्लेस का नाम क्या है? Corbett park, Dudhwa park, Buxa park या वाल्मीकि पार्क? और आप सभी जानते हैं उत्तराखंड में जो पार्क पाया जाए, जो टाइगर के लिए रिजर्व है, उसका नाम क्या है? उसका नाम है Corbett park, Corbett national park. ठीक है ना, सिंपल सवाल है, कॉर्बेट नेशनल पार्क। आगे बढ़े, अब यहां पर एक क्वेश्चन दिया गया जहां पर कुछ जीव दिए गए हैं और उनसे आपको मिलान करना। ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट, हर बार ये सवाल पूछा जा रहा है कि जोड़े मिलाओ। इसमें जीव और उनकी क्षमताएं दी हैं। सवाल आपके समक्ष है। सवाल क्या कहता है कि उल्लू, रेशम कीट, बाज, स्लॉथ, इनमें से आपको बताना है। और ये मैं सारे पढ़ा चुका हूं आपको। देखो मैं उल्लू की बात करता हूं तो उल्लू की जो आंखें होती हैं वो आदमी की तरफ होती है ना, सामने की ओर, तो उल्लू से यहां मिला दूं।
आप जानते हैं रेशम कीट मैंने नहीं पढ़ाया तो वैसे आपको बता दूं रेशम कीट का मतलब क्या है, लेकिन बाज को मैंने पढ़ाया ना। बाज, चील और गिद्ध कैसे पक्षी हैं जो आदमी से चार गुना दूरी पर रखी वस्तु को आसानी से देख लेते हैं। यानी अगर एक आदमी दो मीटर पर रखी वस्तु को देख सकता तो बाज उसको आठ मीटर से देख लेगा, है ना। तो इसका जवाब क्या होगा? इसका जवाब होगा बाज। कहां से? चार गुनी चीजों को देख लेता। स्लॉथ को मैंने कितनी बार पढ़ा है कि भैया सत्रह घंटे उल्टा लटका रहता है, चार पांच पत्ती खाता, मजे से जिंदगी काट रहा है अपनी, चालीस साल उसकी औसत उम्र है। तो स्लॉथ जो है वो इसी हो जाएगा। अब समझ में आया? तो आपने सारी चीजें मिला दी, अब एक ही तो बची, यह है रेशम कीट। रेशम का कीट जिससे आप रेशम बनाते हैं उसमें इतनी सूंघने की क्षमता होती है कि अपनी मादा को, यानी जो उसकी पत्नी है, जो हमारे टर्म में पत्नी कहते हैं ना, इतना प्यार है, इतना दुलार है कि कई किलोमीटर से पहचान लेगा कि मेरी पत्नी आ गई। यहाँ फिल्मों में तो दिखाते हैं ना कि उस हीरो ने कदम रखा, एंट्री मारी, उसने पहचान लिया, प्रेमिका ने पीछे देख के कोई आ रहा, हवा चली ठंडी ठंडी, किलोमीटर पे भी हो ना वो, वहां से पहचान लेगा कि मेरी वाली वहां बैठी है, समझ गए? तो ये रेशम के कीट की विशेषता है। तो राइट ऑप्शन समझ में आया? तो राइट ऑप्शन क्या है इसका? अब आप समझ गए कि भाई ए का चार है, नहीं ए का क्या है, तीन है, ओके, बी का चार है, बी का चार, सी का एक है, तो भाई ऑप्शन नंबर मिल गया ना आपको, ए का तीन, ठीक है, मैं लिख देता हूं ए का तीन, जिससे कि हम समझ लें, और बी का हो गया रेशम कीट का चार, बाज हो गए फर्स्ट और स्लोथ हो गए सेकंड। तो पता लगा तीन चार एक दो, तीन चार एक दो, ऑप्शन नंबर डी। इस तरह से पहचानते हैं। तो अगर आपने इनको डिटेल में पढ़ा है तो आराम से आपको चीजें समझ में आ जाएंगी, ठीक है ना। वेरी गुड, आगे बढ़ें। चलो तो एक और सवाल आपकी स्क्रीन पर ही रहा। Which of the following is an effective learning resources for environmental study? Tallies, models, worksheet, chart. इनमें से क्या पर्यावरण अध्ययन में सीखने का प्रभावशाली साधन है? ये संसाधन है किससे? मॉडल, कार्यपत्रक और चार्ट। अगर आप पर्यावरण अध्ययन में सीखने की बात करते हो, प्रभावशाली तरीके से सीखने की बात करते हैं, तो इनमें से कौन सा महत्वपूर्ण है ये आपको बताना है। और हमें उम्मीद है कि भाई आपका जवाब मुझे आसानी से मिलेगा। सबसे आसान तरीका क्या है? और आपने कहा कि सर इसमें तो thank you Abhishek ji, Abhishek ji ने तो अब तक लिखा हुआ है। भाई एक बार सब लोग भी अभिषेक का साथ देके ईवीएस बाय ललित सर लिख दो, जिससे कि पता लगे कि हाँ भाई जज्बा जगह है कुछ और साथियों में कुछ ना कुछ बात बनी है। तो क्या पर्यावरण अध्ययन के सीखने का प्रभावशाली संसाधन है? Which of the following is an effective learning resource for environmental studies?
और आप देखो जब भी एनवायरमेंटल स्टडी की बात करेंगे तो किस्से और कहानियां, किस्से और कहानियां जो होती हैं बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, और बच्चा किस्से और कहानियों के माध्यम से बहुत आसानी से सीखता है। कहते थे ना बचपन में, ए दद्दा दद्दू कहानी सुना दो, और दद्दा जी कहानी सुनाते थे, और टीचर भी अगर बच्चों को कहानी सुनाएगा, किस्से बताएगा, तो आप आसानी से सीख जाओगे, क्योंकि बच्चा कहानी सुनना पसंद करता है। तो सबसे आसान, आसान साधन, सबसे अच्छा साधन क्या है? किस्से, टेलीज। नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। महाराष्ट्र के लोगों को सहजन के फूल के पकौड़े खाना अच्छा लगता है। जम्मू और कश्मीर के लोग केले के फूलों की सब्जी पसंद करते हैं। उत्तर प्रदेश में रहने वाले लोगों को कचनार के फूलों की सब्जी पसंद है। इनमें से सही कथन कौन सा है? तो देखेंगे, people of Maharashtra like the dumpling of drumstick flower. ठीक है भैया, ड्रमस्टिक जानते हो? People of Jammu and Kashmir like bananas flower vegetable, and peoples living in Uttar Pradesh like the vegetable of Kachnar flowers. The sub-statement among of the is true, ये आपको बताना है। A B A B C D, इनमें से कौन सा आपको लगता है कचनार की सब्जी कौन कौन खाता है जी? तो देखेंगे जवाब क्या मिलता है, और यहां पर जवाब मिल रहा है सी। क्या बात है, सी ऑप्शन देने की कोशिश जा रही है, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि जम्मू कश्मीर में केला कहां से हो जाएगा? जम्मू कश्मीर में केला उगाने की बात ही मत करो, तो वहां केले के फूलों की सब्जी नहीं खाते हैं। जम्मू कश्मीर में सरसों के तेल में तली हुई मछली को खाया जाता है, वहां की वो फेवरेट डिश है। ये मैंने आपको बताया था ना कि जम्मू कश्मीर में लोग जो है फिश खाते हैं, फ्राइड फिश खाते हैं जो सरसों के तेल में की जाती है, इसलिए ये तो गलत हो जाएगा। तो महाराष्ट्र में जो रहते हैं लोग वो सहजन के फूलों का पकौड़ा अच्छा लगता है, और कचनार के फूलों की सब्जी उत्तर प्रदेश वालों को बहुत पसंद होती है। ये क्वेश्चन मुझसे बच गया है, हाँ बिल्कुल ठीक है ना। ये इसका मुझे फूल दिखाने चाहिए थे, खैर मैं आपको नेक्स्ट क्लास में दिखा दूंगा, वो शायद भूल गया मैं लगाना इसका। इनमें से क्या पर्यावरण अध्ययन की कक्षा का विद्यार्थी द्वारा पसंद किया जाए, इनमें से कौन सी चीज स्टूडेंट्स के द्वारा लाइक की जाएगी एनवायरमेंटल स्टडी में? गृह कार्य का आकलन, चित्रकला और शिल्पकला, पाठ का स्पष्ट सारांश और एकल कार्य। तो इनमें से क्या पता लगेगा आपको, देखेंगे जवाब। क्वेश्चन नंबर 19 है आपके समक्ष, और काफी अच्छी तरीके से आप जवाब करने की कोशिश करेंगे, मुझे उम्मीद है, मुझे पूरा जी हाँ, केरल में खाते हैं, अरे यहां पर तना भी खाते हैं केरल में, कर्नाटक में। आपको पता है स्टेम, केले का जो स्टेम है ना, आपने देखा होगा जब केले को हम पेड़ को छीलते हैं उसके अंदर व्हाइट व्हाइट सी, हम तो बचपन में खेलते थे उससे, केले के बीच में जो स्टेम, बता दूं इसका आपकी जानकारी के लिए, कर्नाटक में स्टेम की सब्जी, केले की स्टेम की सब्जी भी खाई जाती है, क्योंकि जो स्टेम अंदर से हम ट्यूबलाइट जैसा निकलता था उससे लड़ते थे हम लोग तो बचपन में। तो यहां पर उस स्टेम यानी केले की जो तने हैं उसके ऊपर वाली परतें निकाल करके उसकी सब्जी भी खाई जाती है, ठीक है।
राइट ऑप्शन क्या है, सब जानते हैं। राइट ऑप्शन क्या है? चित्रकला और शिल्पकला। बहुत बढ़िया, क्योंकि पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में विद्यार्थी द्वारा पसंद किया जाएगा वो है चित्रकला और शिल्पकला, क्योंकि पेंटिंग और क्राफ्ट जो है वो बहुत ज्यादा बच्चों के द्वारा पसंद किया जाएगा और उससे बच्चा उसमें आनंद भी लेगा और आसानी से जुड़कर उस चीजों को समझने का प्रयास भी करेगा। तो जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, वो एकदम सही जवाब है। हाँ हाँ, वो डिलीशियस फूड मैंने खाया नहीं है कभी, बता रहा हूं मैं। हाँ, अजीब अजीब सब्जी हैं। हाँ, कनखल, कनखल यहाँ की सब्जी है, ड्रमस्टिक यहाँ की सब्जी है, भिंडका यानी भिंडी जिसको ओकरा बोलते हैं, भिंडी लोग खाते हैं, और वेंदकाय बैंगन खाते हैं यहाँ पर, जिसके नाम अलग अलग हैं सबके। ये आता है कई बार। देखो, और भाई मैंने नाम लिया कर्नाटक का और कर्नाटक का नाम हाजिर हो गया। चलो सवाल में कर्नाटक के बारे में, what is the name of the tool used by the farmers in Karnataka to dig and soften the soil of the field. Karnataka में किसानों द्वारा खेत की मिट्टी को खोदकर नरम करने के लिए एक औजार का उपयोग किया जाता है, उस औजार का नाम क्या है जो यहां बुलाते हैं? इगल, इलगे, इलगे, खुरपी, खूंटी, कुरिगे। इनमें से आपको बताना है जिसको हमारे यहाँ खुरपी बोलते हैं। हमारे खुरपा होता है ना। मैं सी, सीटर एस्पेक्ट, वैसे तो मैं यूपी से हूं लेकिन मैं कर्नाटक में रहता हूं, बेंगलोर में। तो यहां पर जवाब मिल रहा है डी और आपने कहा कुरिगे, तो कुरिगे बता रहे हैं, कुरिगे। लेकिन मैं आपको बता दूं, इस क्वेश्चन को पता है जब मैं पढ़ रहा था तो मैं तो कर्नाटक में हूं, तो मैंने कर्नाटक के लोगों को बुलाया, मेरे कॉलेज में थे, मैंने बोला कि मुझे बताओ इसका प्रश्न का उत्तर क्या है। और रियली बताऊं आपको सुनकर हंसी आएगी, किसी को नहीं पता था, मतलब कर्नाटक के लोगों को इस चीज का नाम नहीं पता था। मैं बोला यार कैसे आदमी हो, तो ये नहीं पता, बोले हम किसान नहीं हैं। तो ऐसा नहीं कर्नाटक में जो रहता है वो कर्नाटक। तो राइट ऑप्शन है खूंटी, इसका नाम है खूंटी, इसका नाम है खूंटी। और ये ऐसी होती है जमीन को भुरभुरा करने के लिए इसको खोजा जाता है खुरपी जैसी। ये मैंने बस चित्र दिखा दिया है, एक खुरपी जैसी होती है जिससे आप जमीन को नराई बुराई करते हैं, हमारे उसको खुरपा या खुरपी बोला जाता है, वो यहाँ यूज की होती है, ठीक है ना। आ सर वाह सर, अच्छा आप भी बेंगलोर में ही रहते हैं, क्या बात है मीनाक्षी, तो कभी भाई आओ हमारे घर चाय पे। आगे बढ़े, एक और सवाल, एक कार एक्स शहर, देखो हर बार डायरेक्शन का सवाल हर पेपर में आ रहा है, आप देख रहे हैं हर बार हर पेपर में डायरेक्शन का सवाल पूछा जा रहा है। तो एक कार एक्स शहर से 7:30 बजे चलकर शहर वाई में 22:30 बजे पर पहुंचती है। यदि दोनों शहरों के बीच की दूरी 540 किलोमीटर हो तो कार की औसत चाल होगी। अच्छा मुझे एक बार बताओ, सवाल तो निकालते रहो, मैं एक चीज पूछ रहा हूं, क्या मैं कल को एक मैराथन क्लास लगा दूं? एक्चुअली मैंने एक पेपर बनाया है सीटेट का पूरा कंप्लीट 150 क्वेश्चन का, तो अगर आप कहें, अगर आप तैयार हो तो मैं उस पेपर को कल पढ़ा दें कंप्लीट, एक 150 नंबर का पेपर जिसमें सारे विषय होंगे, 12 बजे। आपके कमेंट्स मुझे चाहिए जिससे कि आपकी तरफ से मैं समझ पाऊं, ठीक है ना, या उसको बाद में पढ़ें जैसा आपको उचित लगे। कल संडे है तो सोच रहा हूँ उसको 12 बजे से लेकर के वो 2-3 घंटे का क्लास होगा, उसमें सब लोग जुड़े के आसानी से कर लें। एक पूरा पेपर है जो मेरा तरफ से सीटेट में आना चाहिए।
रेडी हैं तो ठीक है, तो कल 12 बजे लगा दें, चलिए तो कल 12 बजे उस पेपर को हम कर देंगे सेट। ओके, कल यहाँ, ओके, हर संडे कराया करेंगे श्री राम, संडे में हम फ्री हैं तो हर संडे कराया करेंगे, ठीक है ना, वो बेटर रहेगा ना, तो हर संडे इसको करा दिया करेंगे एक पेपर को जो हमने बनाए। ओके, तो क्या है, एक शहर एक्स शहर से 7:30 बजे चलकर, अब देखो शहर 7:30 से चली वो और वाई शहर में 22:30 पर पहुंची, तो भाई कितना चली वो, उसने बोला 3 में से 3 गए 0 0 और 22 में से 7 गए तो 15, तो वो 15 घंटे चली। दोनों शहरों के बीच की डिस्टेंस कितनी है, आपने कहा 540, और ये तो आप सब जानते हैं कि डिस्टेंस बड़ा क्या होती है, speed is equal to distance upon speed. तो मैं कर दूं 540 बटा 15। अब क्योंकि ये जो आप दूरी निकाल रहे हैं वो किसमें है, वो है आपकी किसमें, पहले से काट लेते हैं, चलो पंद्रह तीन पैंतालीस बचे नौ, पंद्रह छिक्का नब्बे, छत्तीस, तो 36 किलोमीटर प्रति घंटे आ गई। लेकिन आपका जो क्वेश्चन दिया है वो 36, आप इसको लगा देंगे ऑप्शन नंबर डी को, जो गलती हो जाएगी, ऑप्शन नंबर डी मत लगा देना, कभी डी लगा दो गलती हो जाएगी। क्यों गलती हो जाएगी उसको समझो। गलती दोस्तों इसलिए हो जाएगी क्योंकि 36 मीटर प्रति सेकंड सवाल में मीटर प्रति सेकंड में उत्तर दिया, आपका किलोमीटर में आया है, तो किलोमीटर को मीटर प्रति सेकंड में कैसे बदलते हैं, तो किलोमीटर को बदल दो मीटर में 1000 और घंटे को बदल दो सेकंड में 3600, और डायरेक्टली आप क्या कर लेते हैं, आप पांच बटे अठारह का मल्टीप्लाई भी कर देते हैं, तो अट्ठारह दूनी छत्तीस, पांच दूनी दस, तो आंसर हो जाएगा 10 मीटर प्रति सेकंड। राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी। जल्दबाजी में डी मत लगा देना, कई बार हम जल्दबाजी में डी लगा देते हैं, क्योंकि हाँ बिना ऐसा होता है एग्जामिनेशन में भी, तो आपको घबराने का नहीं, समझने का सवाल। बढ़ते हैं आगे, एक और सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा। Choose the technique of formative assessment, यानी रचनात्मक आकलन की तकनीक का चुनाव कीजिए। पोर्टफोलियो, फाइल, सहपाठी आकलन, क्रम निर्धारण मापनी, रेटिंग स्केल या प्रदत्त कार्य। इनमें से आपको बताना फॉर्मेटिव असेसमेंट किसके द्वारा किया जा सकता है। पोर्टफोलियो, सहपाठी आकलन। देखो सहपाठी आकलन से तो फॉर्मेटिव असेसमेंट नहीं कर सकते, क्योंकि आप अपने साथी से अपनी कॉपी चेक करा कर सिर्फ फीडबैक ले सकते हैं, आप उससे अपना असेसमेंट नहीं करा सकते फॉर्मेटिव असेसमेंट। ऐसा होता है ना, क्योंकि भाई इस बात को समझने की कोशिश करो, क्यों समझने की कोशिश करो कि रचनात्मक आकलन की तकनीक है ना, और ये आप बिल्कुल सोच रहे होंगे कि सर ऐसा होगा, लेकिन मैं आपको बता दूं गलती मत करो, ट्राई टू अंडरस्टैंड मैं क्या बोल रहा हूं। आकलन जो रचनात्मक आकलन है वो यही होता है जिससे आपको फीडबैक मिले, ठीक है ना, जिससे आपको फीडबैक मिले। तो ये आपसे यही पूछ रहा है पेपर में, तो आप इसको उल्टा सोचने की कोशिश करते हैं, गलत कर देते हैं। तो रचनात्मक आकलन की जो तकनीक है वो सबसे बढ़िया है सहपाठी आकलन, क्योंकि आपके मित्र आपके साथी से अच्छा फीडबैक आपको कोई नहीं दे सकता, ठीक है ना। पोर्टफोलियो जो है वो रचनात्मक आकलन की नहीं, बच्चे के ओरल मेजरमेंट की टेक्निक मानी जाती है।
बात करते हैं रेटिंग स्केल पर बच्चे की आप जांच करते हैं, प्रदत्त कार्य आपने उसको जो असाइन टेस्ट दिया है उसकी बात करते हैं। रचनात्मक आकलन का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है सहपाठी आकलन, यानी क्लासमेट असेसमेंट बोलते हैं इसको, को असेसमेंट भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो ध्यान से, ये गलत, कोई इसको सही नहीं लगाएगा, मुझे पता था, इसलिए मैंने आपको बताया इस तरह से समझ लेते हैं। अगर हम किसी विषय विशेष में छात्र की शैक्षणिक क्षमताओं और प्रभाव और कौशल का निर्धारण करने की बात करते हैं तो हमारे पास जो तकनीक है वो ये है: प्रश्नोत्तरी, पोर्टफोलियो, अवलोकन, ऑब्जर्वेशन, रेटिंग स्केल और उपाख्यानात्मक अभिलेख, जिसको बोलते हैं उपाख्यानात्मक, यानी जो उसके बारे में एक्सप्लेन करे, उसकी विशेष फीचर को बताए, ठीक है ना, रिकॉर्ड्स। तो इसमें जो उपाख्यानात्मक ये क्या होता है, इसमें बच्चों का हम पूर्व वर्णन, ये मैंने बताया भी था, उसके अंदर विशिष्ट आदतें हैं, विशिष्ट व्यवहार हैं, अंतःक्रिया दर्ज की जाती है। जैसे एक बच्चे ने पड़ोस वाले बच्चे को देखा भूखा था, खाना नहीं खाया, तो उसने पिताजी से पैसे लेकर उसे खाना खिला दिया। तो ऐसी चीजें उसके उपाख्यानात्मक रिकॉर्ड में दर्ज की जाती हैं। रेटिंग स्केल का प्रयोग छात्रों के मनोभाव को मापने के लिए किया जाता है। ऑब्जर्वेशन का उद्देश्य होता है कि बालक में जो व्यवहार है और जरूरत है उनको समझने का महत्वपूर्ण तरीका ये है। और पोर्टफोलियो में क्या होता है, ये एक विशिष्ट अवधि में, पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन में बच्चे ने क्या-क्या अंकलित किया उसको करने का कार्य होता है। Is that clear? बहुत बढ़िया। तो राइट ऑप्शन क्या है, सवाल का समझ में आया ना? तो गलती मत कर देना, कभी पेपर में आ जाए और आप इसको गलत करके आ जाओ। तो सही जवाब क्या है, सहपाठी आकलन, क्लास मेट यानी को फ्रेंड, को असेसमेंट भी इसको बोलते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। बहुत बढ़िया भाई, लाइक करते रहो, लाइक में इतनी कंजूसी नहीं। हाँ, ऐसे क्वेश्चन, बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन पेपर में आएंगे आपको, तो भाई लाइक में कंजूसी मत करो, लाइक करते रहो, एक्सप्लेनेशन में दे रहा हूं। ईवीएस का स्वरूप बाल केंद्रित है, क्योंकि the nature of EVS is child centric. क्यों? Focus on learning by experience, अनुभव द्वारा सीखने पर केंद्रित है। ईवीएस के प्रत्ययों एवं विषयों का शिक्षण, विद्यार्थियों के व्यवहार में इच्छित बदलाव या विद्यार्थियों का सामाजिक भावात्मक कौशल विकास। और ये बहुत अच्छा प्रश्न है, अगर मुझे लगेगा कि आप ईवीएस की बात करेंगे, बाल केंद्रित है, क्यों? सवाल को समझने की कोशिश करना। हालांकि अगर मैं ईवीएस की बात करता हूं तो ईवीएस में बच्चे सामाजिक और भावात्मक कौशल का विकास जरूर करते हैं, इनमें कोई भी ऑप्शन गलत नहीं है, लेकिन गलत नहीं है तो सही कौन सा है? क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखेंगे। बाल केंद्रित का मतलब क्या होता है, जहां पर शिक्षण बच्चे के ऊपर डिपेंड करता है कि बच्चा कैसे सीखता है। बच्चे को चीज समझ में नहीं आई है तो आप उसको दूसरे तरीके से समझाएंगे, उसको एक मेथड समझ में नहीं आया तो आप उसको दूसरे मेथड से समझाएंगे, इसी को बाल केंद्रित कहते हैं। तो बच्चे को जिस तरह से समझ में आए, उसका कॉन्सेप्ट जिस तरह से क्लियर हो, उसको कराना बाल केंद्रित शिक्षण कहलाता है। इसलिए राइट ऑप्शन क्या होगा, अनुभव द्वारा सीखने पर केंद्रित होना चाहिए। और बाल केंद्रित शिक्षण हमेशा किस पर करता है, क्योंकि सी एफ 2005 साफ साफ कहता है कि बच्चों को उसके एनवायरनमेंट में रहकर सिखाओ, ठीक है ना। तो राइट ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल अनुभव, आसपास की चीजों के साथ। तो राइट ऑप्शन ए है। अगर आप ए चूज कर रहे हैं तो बहुत ही बेहतरीन कर रहे हैं, आपकी प्रशंसनीय है, सराहना। एक और सवाल, focus on learning, very good. एक और सवाल, हमारे देश के उन तीन राज्यों का समूह कौन सा है जिनके समुद्र तट अरब सागर पर स्थित हैं?
अरब सागर पर कौन कौन से स्थित हैं? गुजरात, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, गुजरात, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, केरल और कर्नाटक। इनमें से कौन से, देखो यानी नक्शा आपको समझ में आना चाहिए। प्रभित अभी मैंने बताया डी सही क्यों नहीं है, मैंने कहा सारे सही हैं, लेकिन आपको बताना है कि चाइल्ड सेंट्रिक अप्रोच के आधार पर कौन सा सही है। सारे ईवीएस में पढ़ाए जाते हैं और आपने कहा केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र, सी ऑप्शन सबसे ज्यादा मुझे मिल रहा है, क्या बात है। तो यानी आप लोगों ने नक्शा अच्छे से पढ़ा हुआ है, बिल्कुल सही बात है। तो एक बार देख लेते हैं, जरा समझ लेते हैं। यह है अरेबियन सागर, इसको बोलते हैं अरेबियन अरब सागर। और अरब सागर की अगर मैं इधर से आ जाता है बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी, यहाँ श्रीलंका का लोकेशन आ जाता है। अगर मैं इसकी बात करूं तो ये अरब सागर नीला नीला दिख रहा है, तो यहाँ पर सबसे पहले गुजरात आता है, ये गुजरात है ना, गुजरात में अरब सागर लगेगा। मुंबई की बात करते हैं, मुंबई आ गई इसके किनारे, यहां पर आपका गोवा आ गया, यहां पर आपका कर्नाटक आ गया और ये आ गया केरल, है ना। तो ये इस सतह पर रहने वाले राज्य हैं, यानी यहां पर देखा जाए तो इस तरह से आप समझ सकते हैं अरब सागर से सटे भारत के राज्य गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, केरल और कर्नाटका हैं। Is that clear? ये बात समझ में आ गई कैसे करना है इसको, सबको समझ में आ रहा है? ध्यान से समझना, क्योंकि नक्शे का समझोगे तो ये इंडिया आप आराम से समझ लोगे। मैंने कहा ना, इसको गुजरात बोले, इसको मुंबई बोले, इसको गोवा, इसको बेंगलुरु, इसको केरल। तो ये आपको पता होना चाहिए कि हमारे राज्य किस तरह से चलते हैं। इधर आ जाएंगे तो तमिलनाडु आ जाएगा, इधर आ जाएंगे तो पुडुचेरी यहां पर आ जाएगा। तो इस तरह से आपको सब चीजें पता होनी चाहिए। इधर बेंगलुरु जहां हम रहते हैं यहां पर आ गया, फिर हैदराबाद, फिर कोलकाता, इधर से पूरा निकल जाएगा। तो राइट ऑप्शन समझ में आया है क्या है? तमिलनाडु ये ना, यहाँ पर तमिलनाडु है इधर पूरा, ये पुडुचेरी है यहाँ पर भाई, इसके जो केरल के जो अपोजिट दूसरे किनारे पर बसा हुआ है यहाँ से इधर, वो सब तमिलनाडु है। कन्याकुमारी यहाँ पड़ जाता है आकर के, ठीक है ना। ओके, समझ में आया? आगे बढ़े। प्राइमरी स्तर पर ईवीएस की थीम आपस में संबंध एवं अंत संबंधित है, क्यों है? The theme of EVS at primary level is interrelated and interrelated, why? Single subject from EVS, EVS एक एकल विषय स्वरूप है, ईवीएस एक एकीकृत स्वरूप है, ईवीएस का अनुशासनीय स्वरूप है, ईवीएस का विषय पर आधारित स्वरूप पर आधारित है। अब इनमें से आपको पता है सबसे ज्यादा क्या होता है? हाँ, बे ऑफ बंगाल के पास है अभी, हाँ बे ऑफ बंगाल के पास है। तो राइट ऑप्शन क्या मिलेगा भाई? चलो देख लेते हैं आपका जवाब मुझे क्या मिलता है, और मुझे पूरी उम्मीद है आपका जवाब गलत नहीं होगा और सही करने का प्रयास करेंगे, क्योंकि आप सब जानते हैं सवाल का ऑप्शन मिल रहा है मुझे बी। देखो पहले इसको, ये एकीकृत का मतलब समझ लो, एकल का मतलब वो सिंगल विषय है, ईवीएस सिंगल विषय नहीं है। ईवीएस के अंदर सामाजिक अध्ययन, पर्यावरण, साइंस, ये सब पर लगा है। बल्कि मैं अभी क्योंकि, क्योंकि कक्षा दो तक तो ईवीएस को मैथ के साथ ही पढ़ाया जाता है, तो ये कॉम्बो पैक है, तो ये तो गलत हो गया। अब ये एकीकृत का मतलब एकल नहीं है, एकीकृत का मतलब होता है इंटीग्रेटेड, यानी दूसरे विषयों के साथ जुड़ करके काम करता है, यही तो है ईवीएस, है ना। तो राइट ऑप्शन टू हो जाएगा। तो ये एकीकृत हिंदी में लिखना, इसको गलत मत समझिएगा। डी ऑप्शन गलत होगा रेखा जी। हाँ, ये एकीकृत का मतलब होता है इकट्ठा, कॉम्बिनेशन, कॉम्बो पैक, यानी सबके साथ जुड़ के काम करता है, ठीक है ना। एक विषय नहीं है, ये एक विषय पर आधारित विषय नहीं है, इस बात को याद रखिएगा। एक और सवाल आपके स्क्रीन पर, क्वेश्चन आपके समक्ष है, एनसीईआरटी की ईवीएस का अध्याय पोचमपल्ली, ये पोचमपल्ली है अध्याय 13 ईवीएस का। तो इसमें क्या बताएगा? वास्तविक चित्र दिखाए गए हैं, वास्तविक स्थान दिखाए गए हैं, वास्तविक लोग एवं उनके अनुभव और वास्तविक घटना। चित्र पहले ही आ गया है, ई क्लास फोर्थ का है ये पोचमपल्ली चैप्टर नंबर 23, ये मैंने इमेज लिया था अड्डा से, तो ये आपके समक्ष है और यहां पर मैंने इसको पहले लगा दिया है। तो इसका मतलब क्या, पोचमपल्ली बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसके अलग-अलग लोगों ने इसको पढ़ाया हुआ है इंटरनेट पर। तो ये पोचमपल्ली क्या है ये आपको बताना। अब अगर आपने ईवीएस पढ़ा है तो आप जरूर बता पाएंगे पोचमपल्ली का मतलब क्या है, और हमें पूरा उम्मीद है कि ये क्या है। पोचमपल्ली राइट ऑप्शन बी मिल रहा है और बिल्कुल सही बात है। पोचम बी सी नहीं होगा, it's not C, it's not C. Pochampally अनुभव नहीं है, चित्र देखकर आप बहक गए, अरे मैं कहां गया, मैं किसमें पहुंच गया। पोचमपल्ली क्या है? पोचमपल्ली वास्तविक स्थान है, एक स्थान का नाम है पोचमपल्ली, ठीक है ना। अब इसको पढ़ेंगे सब लोग जाकर के, आपके लिए एनालिसिस वर्क है। पोचमपल्ली को आप सब पढ़ेंगे और मुझे कमेंट करके बताएंगे आपको इससे क्या सीखने को मिला, ठीक है। तो पोचमपल्ली एक स्थान का नाम है, इसको जल्दी से आप एनालिसिस करके मुझे इसका कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे बाद में। क्वेश्चन है, choose the one of the difference from the other lake, mountain, pond, river. Repeat question है, अभी आपने देखा होगा शायद 20 दिसंबर के पेपर में भी ये सवाल था, ये सवाल तीसरी बार आया है। तो यानी आप अंतर वाले सवाल आपको दिए जा रहे हैं, तो मुझे उम्मीद है आपका जवाब मिलेगा। तालाब, पर्वत, झरना और झील, इनमें से कौन सा अलग है? और सबको पता होगा क्योंकि हाँ स्किल है, बहुत बढ़िया तेलंगाना, क्या बात है। तो राइट ऑप्शन सी मिल रहा है, सब जानते हैं। ओ झरना, ओ झरना, झरना कैसे हो जाएगा? क्योंकि तालाब में पानी होता है, झरने में भी पानी होता है, झील में भी पानी होता है, पर्वत में पानी नहीं होता। पर्वत उथली सतहों पर होते हैं, ऊपर की तरफ चलते हैं, तो पर्वत जो है mountain is the different from others, correct है ना? बहुत बढ़िया, लाइक करते रहो, अपना प्यार बताते रहो। सवाल है, which of the following was brought to our country by traders who came to our country from South America. South America से <clears throat> जो हमारे दक्षिण अमेरिका से लोग आए थे वो क्या लेके आए थे? ये मैंने देखो, ये भी सवाल तीसरी बार आया है, तो यानी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाएगा अगले बार के लिए, क्योंकि दूसरे देशों से कौन-कौन सी फसलों से हमारे पास अन्न, अनाज, सब्जी, मसाले आए, इन पर सवाल हर पेपर में आ रहा, तो उनको तैयार कराएंगे जरूर। राइट ऑप्शन क्या मिलेगा देखेंगे, सी ऑप्शन टमाटर। तो यहाँ पर टमाटर देने की कोशिश मिल रही है मुझे कि टमाटर हम खाएंगे, टमाटर टमाटर आया हुआ है। और आपको बता दें एकदम सही जवाब टमाटर अगर आप चूज कर रहे हैं तो गलती नहीं होगी टमाटर चूज करने में, क्योंकि टमाटर ही आया, टमाटर के साथ मिर्च भी आई है।
तो दक्षिण अमेरिका से हमारे देश में क्या क्या आया है इसको समझ लेते हैं एक बार। दक्षिण अमेरिका से हमारे देश में टमाटर, आलू और हरी मिर्च। आलू जो हमारे सब्जियों का राजा कहा जाता है, जिसके बिना हम सब्जी नहीं खाते, नॉर्थ में, नॉर्थ में आलू है, लेकिन साउथ में आलू बहुत लोग नहीं खाते हैं। इस बात को बता दूं, साउथ में नहीं, मैं बेंगलोर में रहता हूँ, आलू की सब्जी आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है ना। हमारे नॉर्थ में इसको राजा कहा जाता है। तो टमाटर, आलू, हरी मिर्च। यूरोप से आया है गोभी और मटर, अफ्रीका से आया है कॉफी बीन और भिंडी, भिंडाए, और इंडिया में आमतौर पर आम, संतरा, केला, मेथी, पालक, बैंगन और मूली ये हमारे देश की है, ठीक है ना। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। जूही ने पूरा बता दिया, टमाटर, मिर्ची, मूंगफली, अमरूद भी वहीं से आया है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो बात समझ में आ गई। एक और सवाल ले ले। अच्छी भाई, अगर आपको मेरी दी हुई एक्सप्लेनेशन समझ में आती है, क्योंकि मैं पूरी कोशिश करता हूं कि हर प्रश्न की एक्सप्लेनेशन आपको दूं, जिससे कि आपको कुछ और पढ़ने की आवश्यकता ना हो, उसी के आधार पूरी एक्सप्लेनेशन आपको दे दूं। तो भाई लाइक करके अपने दोस्तों को भी जरूर बुलाओ कि भाई वहां पर क्लास चलती है और यहाँ आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। एनसीईआरटी की कक्षा पांच की ईवीएस की पाठ्य पुस्तक के अध्ययन में मेंडल की कहानी का उद्देश्य क्या है? अनुवांशिकता, अभी मैंने बताया था ग्रेगर जॉन मेंडल को अनुवांशिकता का पितामह कहा गया। एनसीईआरटी में उनके नाम का चैप्टर है, हमने भी पढ़ा है, आपने भी पढ़ा होगा। अनुवांशिकता के सिद्धांतों को प्रस्तुत करना, हमारी व्यक्तिगत पहचान किस प्रकार परिवार से प्राप्त वंशानुगत गुणों से बनती है इसको बताना, इसको केंद्रित करना, वैज्ञानिक प्रयोगों की प्रक्रिया द्वारा विद्यार्थियों को प्रेरित करना और वैज्ञानिकों के सतत परिश्रम को विशेषता पर केंद्रित होना। किस लिए इसका उद्देश्य क्यों रखा गया है मेंडल साहब के इस चैप्टर के लिए, और आपको बताना है जवाब क्या मिलेगा। उम्मीद है, एक मिनट, इसमें सवाल में कुछ मिस हो गया है भाई, एक सवाल में कुछ मिस हो गया, मैं बदल देता हूँ। इसके ऑप्शन तो इसमें है ही नहीं, मैं ऑप्शन लिख दूं ये शायद मैं लिखने भूल गया हूँ क्योंकि सब टाइप करना पड़ता है ना हिंदी इंग्लिश में। तो ऑप्शन है ए सी डी, मैं ऑप्शन लिख देता हूँ, ऑप्शन है ए एन डी, ऐसा लिख देता हूँ, ऑप्शन है ए बी सी, ये सी ऑप्शन डी यहाँ लिख देता हूँ, ऑप्शन डी है, चलो बी सी डी, ये चार ऑप-, तीन ऑप्शन लिख दिए हैं, ठीक है ना। आप बताओ आंसर। तो राइट ऑप्शन ए, ए अभिमन्यु मैन, तो option A. Thank you Rajiv, शुक्रिया, थैंक यू मनोहर, आप सबका प्यार देने के लिए। तो राइट ऑप्शन क्या होगा? A C D, A N D, A B C, B C D. तो राइट ऑप्शन देखेंगे आपका जवाब क्या मिलता है, क्योंकि हमने इस चैप्टर को इंट्रोड्यूस किया है और राइट ऑप्शन नहीं, ऐसा नहीं है क्वेश्चन, नहीं क्वेश्चन ऐसा कैसे हो जाएगा? मैं इसमें चार ऑप्शन में दे रहा हूं, ठीक है, इनमें से सारे ऑप्शन सही हैं, एक सवाल का एक ऑप्शन गलत है। अगर इसमें ये होगा ना उद्देश्य सिद्धांत नहीं है तो इसमें एक ऑप्शन आ जाएगा, बस मैं आपको हिंट दे रहा हूं, ठीक है ना। राइट ऑप्शन क्या मिलेगा? Let's see what will be the right answer from your side.
और 29 का सी मुझे मिल रहा है। और आपको बता दें आपका जवाब थोड़ा सा गलत हो गया, थोड़ा सा गलत आपने कर दिया है। राइट ऑप्शन सी नहीं होगा, राइट ऑप्शन इसमें मैंने कहा एक ही गलत है बस, बाकी सब ठीक है। इसमें पहला ऑप्शन रॉन्ग है बस। ये पहला ऑप्शन अनुवांशिकता के सिद्धांतों को प्रस्तुत करना, ये इसका उद्देश्य नहीं है। इसका उद्देश्य है कि हमारी व्यक्तिगत पहचान परिवार से वंशानुगत क्रम से हुई है, इसलिए उसको कक्षा पांच में बच्चा अनुवांशिकता को क्या समझेगा। वैज्ञानिक प्रक्रिया द्वारा विद्यार्थियों को प्रेरित करना कि उन्होंने ये मटर के पौधों पर परीक्षण किया और वैज्ञानिकों ने कितना श्रम के बाद ये चीज निकाली, ये तीनों उद्देश्य यहाँ पर आएंगे। ये जो है अनुवांशिकता के सिद्धांत जो उन्होंने प्रस्तुत किए वो कक्षा पांच में लागू नहीं होंगे, इसलिए इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए। इसमें अगर वो ये पूछता प्रश्न में कि कौन सा उद्देश्य नहीं है तो आप ऑप्शन नंबर ए को चूज करते, बाकी तीनों उद्देश्य हैं उसको प्रस्तुत करने के। ठीक है ना, बात समझ में आ गई? वेरी गुड। एक और सवाल, Uh, in the class of environmental study, students gets opportunities to describe statement of concept, definition of learning and to ask questions. यानी गणित का वर्णन पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में विद्यार्थियों को किस चीज का अवसर प्राप्त होता है? वर्णन करने का, अवधारणाओं का कथन देने का, भाषा सीखने का या फिर प्रश्न पूछने का। तो राइट ऑप्शन क्या होगा? क्वेश्चन नंबर थर्टी आपके समक्ष है। और भी लाइक करते रहो, शेयर करते रहो, प्यार अपना मोहब्बत बांटते रहो। और आपको बताऊं, जब तक आप आंसर दे रहे हैं इसका मैं आपको बता देता हूं एक चीज और ध्यान से समझिएगा। आपको बता दें कि भैया अभी दस बजे सीडीपी, पांच बजे हिंदी, सुबह छह एएम सीडीपी के साथ, सॉरी ईवीएस, और शाम को सात बजकर तीस मिनट पर मैथ्स। तो ये सारे प्रीवियस ईयर शुरू हो रहे हो चुके हैं, आप सभी लोग ज्वाइन करें। और शाम को मंडे से मैं आपको बता दूं, मंडे से मैं आपको मैथमेटिक्स का पेपर टू के पेपर कराने शुरू करूंगा। उसमें भी बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आए थे, उनको भी सॉल्व करेंगे। और आपको बता दें कि भाई सीडीपी सोमवार से शुरू हो जाएगा, तो सभी लोग अपने साथियों को बुला लें। और कल एक महामैराथन क्लास, जैसा आपने कहा, कल एक महामैराथन क्लास रखते हैं जिसमें हम पूरे कंप्लीट पेपर को सॉल्व करके आपको बताएंगे, ठीक है ना। तो ये जरूरी है, कल बारह बजे का टाइम रख देते हैं और देखेंगे आपका जवाब क्या मिलता है। वर्णन करने का, अवधारणाओं को कथन देने का, भाषा सीखने का, प्रश्न पूछने का, तो जवाब क्या मिलेगा? क्वेश्चन नंबर तीस, अंतिम प्रश्न है आज का। और आपको बताया किस चीज का अवसर मिलता है, और आप कह रहे हैं इंग्लिश भी पढ़ाएंगे, डोंट वरी, इंग्लिश भी, डोंट वरी, इंग्लिश भी आएगा। और सर हाँ वो सब कराएंगे राजेश, आप मैम की क्लास में बोल दो जो भी बोलना है, ऐसा थोड़ी कि मेरी बात मानेंगे, आपकी भी मानेंगे। तीस क्वेश्चन ही कराऊंगा, डोंट वरी, सारे कराऊंगा। तो राइट ऑप्शन क्या मिल रहा है? और आपने कहा ऑप्शन नंबर डी एकदम सही जवाब आप देने की कोशिश करते हैं, बड़ा अच्छा लगता है। क्योंकि जब पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में विद्यार्थियों को वर्णन करने का नहीं, उनको प्रश्न पूछने का, आस्क, क्योंकि बच्चा की क्यूरियोसिटी बहुत ज्यादा होती है चीजों को देख करके, तो उसको उस क्लास में प्रश्न को पूछने का पूरा मौका मिलता है। राइट ऑप्शन है डी। साइंस भी कराएंगे, डोंट वरी, ठीक है ना, धीरे धीरे। अब एक आदमी है, कुछ ही करा सकता हूँ। हाँ, मंडे से होगा आपका, ठीक है ना। तो आपका जवाब मिला है हाँ, ओके पल्लवी। तो राइट ऑप्शन क्या, option number D is the right answer. तो भाई ये थे आपके आज के सवाल। अगर आपको अच्छा लगा हो तो भाई साथियों को भी शेयर करो और दोस्तों को भाई अपने गैंग को बढ़ाओ। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी, मेरे द्वारा पढ़ाई गई चीजें समझ में आती हैं तो भी अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर जरूर करें, क्योंकि विदाउट आपके दोस्तों के सपोर्ट के, आपके सपोर्ट के ये हम आगे नहीं चल सकते, क्योंकि पूरी मेहनत है, आप लगा लो, इसको टाइप करना पड़ता है और हिंदी इंग्लिश दोनों में टाइप करना एक बहुत बड़ा टास्क है। थैंक यू सरदार नायाब सिंह जी, आपके पास ईवीएस समझा है उतना अच्छा कहीं भी नहीं। और thank you very much Sardar ji, thank you, ये कमेंट मेरे लिए बहुत बड़ा है, शुक्रिया, थैंक यू। और सब कुछ आपसे है, अगर आप सपोर्ट देंगे तो हम जरूर आगे चलेंगे। अगर आपको लगता है कि हमारे माँ साहब थोड़े से ऊपर चले जाएं, मतलब ज़्यादा ऊपर नहीं, मतलब थोड़े से ऊंचे ऊंचाई पर लोग जाने, तो ये आप जमा सकते हैं। थैंक यू वेरी मच, नमस्कार and have a nice day. मिलते हैं 10 बजे मैडम की क्लास में और मेरी क्लास में शाम को 7:30 बजे। टेक केयर, धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद। मुस्कुराते रहें, गुनगुनाते रहें, हंसते हंसाते रहें। इन्हीं शब्दों के साथ मैं लेता हूं इजाजत। Bye bye.